Lovekesh Kataria को विशाल और अदनान के ऊपर बाहर वाला होने का डाउट हो चुका है। हालाँकि Lovekesh Kataria जो है कल से, कल जो है काफ़ी ज़्यादा लो फील कर रहे थे और उसके बारे में मैंने लगातार आप लोगों को बताया था, पर आज फिर दोबारा से लवकेश जो है अपनी फॉर्म में आ चुके हैं और मस्ती मजाक कर रहे हैं। अब जो है बिग बॉस ने पूरे घर वालों को 15 मिनट के लिए ओपन चैट का ऑप्शन जो है ऑन कर दिया है, तो सब लोग जो है अब ओपन चैट जो है एक दूसरे के साथ कर रहे हैं। जब बिग बॉस ऐसा करते हैं तब बिग बॉस बाहर वालों से कुछ सवाल ज़रूर पूछते हैं और वो एक्चुअली में बाकी लोगों की चैटिंग के आड़ में जो है अपने पूछे गए सवालों के जवाब जो है वो दे पाए, इसीलिए बिग बॉस ये हरकतें करते हैं। पर मैंने आप लोगों को पहले ही बोला था कि ये चैटिंग में एक सुलह पे आना, एक डिसीज़न पे आना, ये थोड़ा बहुत मुश्किल होता है, पर फिर भी जो है इन लोगों को एक डिसीज़न जो है वो तो लेना ही पड़ेगा। बिग बॉस ने कुछ तो सवाल पूछा है बाहर वालों से और आप लोगों को पता है कि रणवीर, विशाल और अदनान जो है वो बाहर वाला है। अब वहीं पर विशाल बैठे हैं और विशाल को देखने के बाद बोलता है लवकेश कि भाई मेरे को डाउट है कि तू ही जो है ना बाहर वाला है। तो विशाल बोलता नहीं यार मैं बाहर वाला नहीं हूँ, मेरा कुछ अलग ही पंगा चल रहा है, मेरा कुछ अलग ही चल रहा है। बोला नहीं मेरे को पता है तू ही बाहर वाला है। तो ये चीज़ जो है अब लवकेश कर रहे हैं और मुझे लगता है कि लवकेश को ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि लवकेश के साथ भी जो है विशाल ने ऐसा किया था और वहाँ पर लवकेश ने जो रिप्लाई दिया था उस बॉडी लैंग्वेज से जो है विशाल समझ गया था कि हाँ कंफर्म जो है यही बाहर वाला है। अगर ये चीज़ अब लवकेश करेंगे तो कहीं ना कहीं बॉडी लैंग्वेज से कहीं कोई ऐसा एक्शन आ जाता है जहाँ पर कंफर्मेशन जो है लवकेश को मिल सकती है। पर लवकेश ने इस चीज़ को ज़्यादा ड्रैग तो भी नहीं किया है, पर अदनान के ऊपर भी जो है शक हो चुका है अब लवकेश को कि अदनान तो बाहर वाला है। पर अब शक जो है सबके ऊपर लवकेश कर रहे हैं, पर लवकेश को ये नहीं पता है कि विशाल भी है वो तुम सही हो, अदनान भी है वो भी तुम सही हो और रणवीर भी है, ये तुम्हें नहीं पता, क्योंकि इस बार एक नहीं तीन तीन बाहर वाले हैं। तो अब देखेंगे कि आखिरकार बाहर वाले को कौन सा ऐसा डिसीजन दिया है कि इनको आपसी सहमति से जो है वो लेना पड़ेगा और गार्डन एरिया में ऐसा क्या टास्क बनाया है जिस टास्क को परफॉर्म करने के लिए ये लोग काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हैं और मैं उसको देखने के लिए काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, उसके ऊपर गॉसिप करने के लिए काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। क्या है आपका कहना, बताइए ज़रूर। बाहर वाला क्या कोई पकड़ पाएगा कि आखिरकार है कौन?